स्वागत है आप सभी का Scope 360 चैनल पर। यदि आप CUET 2022 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपने AU और BHU जैसी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट किया है और आपके कोर्स के लिए जनरल टेस्ट कंपलसरी है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जनरल टेस्ट में मैथ की A to Z जितने चैप्टर हैं पूरे चैप्टर जो हैं ट्रिक्स एंड कॉन्सेप्ट से क्लियर करा दिए जाएंगे। इस समय हम आपको घन और घनमूल का चैप्टर पढ़ा रहे हैं, जिसमें आज हम इस चैप्टर का पार्ट 3 करने जा रहे हैं और ओवरऑल ये मैथ का जो है हमारा जो है 8वां वीडियो है। आप मेरा विश्वास करिए, एग्जाम के एक सप्ताह पहले जो है आप सभी का पूरा मैथ का चैप्टर क्लियर करा दिया जाएगा और एग्जाम जब एक सप्ताह रह जाएगा तो बूस्टर डोज, मतलब कि सारे चैप्टरों का मिलाकर प्रश्न आपको 8-10 सेट दे दिया जाएगा और इतना आपके लिए पर्याप्त होगा। ठीक है, तो अगर आपको इस वीडियो का PDF चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Scope 360 पर जाकर इसका PDF download कर सकते हैं। तो चलिए आज का पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है पहले प्रश्न में। देखिए हमारे सामने यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, एक्चुअल में इस चैप्टर का तीसरा प्रश्न है और आज के वीडियो का पहला प्रश्न है। लिखा है घनों के योग तथा अंतर पर आधारित प्रश्न। घनों के योग तथा अंतर पर आधारित प्रश्न। चार प्रश्न हमारे सामने हैं और इन चारों प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे। देखिए मैं पहले चारों प्रश्नों का आपको ऐसे मुंहज़बानी आंसर बताने की कोशिश करूंगा और उसके बाद मैंने कौन सा कॉन्सेप्ट इसमें यूज किया है वो भी मैं आपको भी यहाँ पर दिखाऊंगा। यदि आपको उस कॉन्सेप्ट से सवालें हल करनी है तो आपको हमारे वीडियो शुरू से देखने होंगे। यहाँ से देखने से भाई समझ में तो आ जाएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। खैर इसमें तो कॉन्सेप्ट भी समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी। आइए मैं आपको कॉन्सेप्ट बताता हूँ। जैसे इस तरह से आपका क्यूब दिया रहे और नीचे कुछ भी लिखा रहे, ठीक है, ज्यादातर केसेस में बस आप थोड़ा समझिएगा। तो जैसे आप प्लस लिखा है ना, तो हम इन दोनों को जोड़ देंगे, हमारा इसका आंसर हो जाएगा 0.6। कैसे आया अभी बताएंगे, आप या नोट कर लीजिए। 0.6 अभी इस प्रश्न का आंसर मैं आपको दिखा रहा हूं। दूसरा वाला प्रश्न जो है यहाँ माइनस है तो इसका आंसर आएगा -0.1, ठीक है, नोट करके रखिए, अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगला वाला ये जो प्रश्न है इसका आंसर आएगा 0.602, ठीक है, ये आंसर आने वाला, नोट करके रखे रहिए, ठीक है। देखिए विद इन सेकंड बता रहा हूं मैं आपको। और इसका आंसर आएगा आपका 0.3 प्लस 0.7 आएगा, इसका कितना आएगा 0.7। तो आइए अब इन प्रश्नों में क्या लॉजिक हमने लगाया उसको आपको दिखा देते हैं, ठीक। देखिए इस तरह के प्रश्नों में जो आपके जिसमें क्यूब लगा होता है आपको उसी को मानना होगा ए और बी। तो मैंने पहले पार्ट को जो है ए मान लिया, देखिए यहाँ पर, दूसरे पार्ट को क्या मान लिया बी। अब आपको करना क्या, वहां ए रखोगे तो ए क्यूब बनेगा और यहाँ ए रखोगे तो बी, बी रखोगे तो बी क्यूब बनेगा। नीचे इस पर स्क्वायर था तो ए स्क्वायर, यहाँ पर यहाँ क्यूब गलती से लगा है, स्क्वायर है तो यहाँ पे हमने स्क्वायर कर दिया। और 0.6 जो है दो दो तिहाई कितना होता है, अच्छा, तो मतलब यहाँ पर आपका ए बी हो जाएगा। इतना आते ही आप इसका फार्मूला खोलोगे तो इसका फार्मूला क्या होता है, एक कोष्टक में ए प्लस बी, एक कोष्टक में A square minus A B plus B square, ठीक है। और नीचे आपका यही चीज़ पहले से था, तो ये इससे क्या हो जाएगा कैंसिल, आया आपका क्या ए प्लस बी, ए की वैल्यू और बी की वैल्यू रखकर जोड़ दिए, आंसर आया कितना 0.6, मैंने पहले ही बताया था। अब सवाल उठता है कितना जल्दी हम लोग कैसे कर लेंगे एग्जाम में, तो देखिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ जो पार्ट है उसका फार्मूला खुलने पर ज़्यादातर केसेस में, ये थोड़ा आपको वॉच करना भी होगा वहां पर केयरफुली, ठीक है, ज़्यादातर केसेस में नीचे वाला कट जाएगा। अब बचा ऊपर वाला। अब अगर a cube plus b cube है तो जाहिर सी बात है आपका लास्ट में जो बचेगा वो ए प्लस बी, जो जैसा कि यहाँ पर आया है, और ए और बी की वैल्यू जो रख कर डायरेक्ट जोड़ दीजिए। लेकिन केयरफुली करिएगा, ये नहीं कि आप डायरेक्ट रख दें और आपका गलत भी हो जाए, और ऐसे ऑप्शन वहां बनाकर रखे भी रहेंगे, ठीक है। दूसरा देखते हैं, दूसरे मैंने इसको ए माना तो अब जो कि 0.8 था तो ये किसका क्यूब होता है, 0.2 का क्यूब होता है, ठीक, ये ध्यान दीजिएगा, एक मिनट, किसका क्यूब होता है 0.2 का। और यहाँ पर जो 0.9, सॉरी यहाँ तो खुद ही है पहले से, तो ये ए क्यूब हो गया और ये आपका बी क्यूब हो गया, ये तो खुद ही क्यूब था, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर इसका जब स्क्वायर मतलब खोलेंगे फार्मूला तो ये आपका यहाँ पर आएगा, कटने के बाद क्या बचा आपका ए माइनस बी, ए की जगह 0.8 और बी की जगह 0.9, और आपका हल करने पर आया -0.1, मैंने पहले से बताया था, ठीक। अब ऐसे यहाँ पर करने पर देखिए यहाँ पर डायरेक्ट क्यूब वगैरह नहीं है, कहोगे गुरुजी अब यहाँ पर हम कैसे करें, तो देखिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर आपको करना क्या है। यहाँ पर आपको ये करना है कि आप जो ये आपका, वैसे मैंने यहाँ इसका आंसर गलत निकाल लिया है, ये चीज़ थोड़ा सा रॉन्ग है, आप इसको ध्यान दीजिएगा। क्यों रॉन्ग है अभी इसका मतलब बता रहे हैं, क्योंकि ये 0 पॉइंट जो आपका 125 है एक्चुअल में 0.5 का क्यूब होता है और ये 1.1 का क्यूब होता है, और यहाँ पर 0.5 का स्क्वायर होता है और यहाँ 1.1 का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है 11 25 55 मतलब 0.5 इंटू 1.1 का इंटू होगा, ठीक है। तो अगर हम इसको ए मानते तो ए क्यूब, इसको बी मानते तो बी क्यूब, नीचे ये आपका ए स्क्वायर और ये आपका बी स्क्वायर और ये आपका ए बी। फार्मूला खोलने पर लास्ट में ए माइनस बी आ जाएगा, सबको पता, लेकिन ए की जगह क्या है 0.5 और बी की जगह क्या है 1.1, तो ये थोड़ा यहाँ पर अलग चीज़ लिख दिया गया था। तो आपका आंसर यहाँ पर आएगा जब अब हम हल करेंगे 0.5 माइनस 1.1, ठीक है, माइनस 1.1, तो आप जब घटाओगे तो 1 में से 5 घटेगा नहीं, ठीक है। ये आपका पूरा 11 में से आप 5 घटाओगे तो 0 पॉइंट कितना आंसर बचेगा आपका 6, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ये गलत होगा, ठीक है। मैं जब पीडीएफ दूंगा तो इसको हटा दूंगा, ठीक है। मैं ऐसे यहाँ पर अभी स्क्रीनशॉट ले ले रहा हूँ इसका, ठीक है। पीडीएफ आपको दूंगा तो आप ऊपर वाला आंसर लिख लीजिएगा, ठीक, ध्यान दीजिएगा, समझ में आ रहा है ना। तो मैं इसका जब भी पीडीएफ दूंगा तो आप वहां से लिख लीजिएगा। देखिए मैं इसका यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लिया हूँ, वहाँ पर आपको पीडीएफ यही मिलेगा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर जो है 0.6 0.027 अब प्लस 0.064, ठीक है, ये है। तो a cube plus b cube लगना है, नीचे फिर वही आएगा, फिर कटने के बाद ए प्लस बी बन जाएगा, ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये यहाँ पर जो 0.12 था ये आएगा, तो देखिए ये 3 का है और ये 4 का है, तो 4 3 12 आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर डायरेक्ट रख दीजिए 0.7। तो I hope कि आपको पहले प्रश्न के सभी आंसर आपको अच्छे से समझ में आ गए, ठीक। अब हम आपको यहाँ पर दूसरा प्रश्न दिखाने की कोशिश करते हैं और उनको उनके आंसरों की मतलब उनके आंसर भी आपको बताएंगे। तो यहाँ पर आपका जो ये दूसरा प्रश्न आज के वीडियो का है और ये इस चैप्टर का चौथा प्रश्न है, ठीक। क्या लिखा है, वर्गमूल और घनमूल दोनों पर आधारित प्रश्न, दोनों दोनों लिखा है, जबकि दोनों पर आधारित प्रश्न होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। ऐसे देखिए क्यूब रूट के अंदर आपका स्क्वायर रूट है और फिर यहाँ पर स्क्वायर रूट के अंदर क्यूब रूट है और यहाँ पर क्यूब रूट के अंदर स्क्वायर रूट है और यहाँ पर स्क्वायर रूट के अंदर क्यूब रूट है। कुछ भी नहीं करना है, बस ध्यान से देखिए कैसे मैं बता रहा हूँ, फिर इसके आंसर भी आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलिए आंसर पर ही चलते हैं। देखिए आपको सबसे पहले अंदर वाली करनी हल करनी है। अब अंदर वाले में क्या लगा है, केवल स्क्वायर रूट लगा है, मतलब इस चीज का वर्गमूल निकालना है। आपको मैंने वर्गमूल वाले चैप्टर में पढ़ाया, वो चैप्टर हमारा समाप्त हो चुका है। उसमें बताया था कि देखिए दशमलव बाद कितने अंक है, 1 2 3 4 5 6, तो वर्गमूल में कितने अंक आएंगे, 3, ठीक है। अब आपको बस करना क्या, 64 का वर्गमूल क्या निकलेगा, 64 का वर्गमूल जो है वो 8 निकलेगा। तो यहाँ पर दशमलव बाद 3 अंक रखना था, 0.008 हो गया। अब आप सबको पता है कि <clears throat> यहाँ पर दशमलव बाद अगर 3 रहेगा तो घनमूल में कितना अंक आएगा, 2, 1 अंक आएगा, ठीक है। तो 8 का घनमूल कितना होता है, 2, तो 1 अंक पे दशमलव लगा दिया। इस तरह से इसका आंसर आपको मिल गया, ठीक। अब अगला वाला देखते हैं, देखिए ये वाला, ये पार्ट दशमलव बाद कई अंक है, 1 2 3 4 5 6, ठीक। तो क्यूब रूट लगा इसमें कर, नीचे अंदर वाली करनी तो दशमलव बाद 2 अंक आएगा और ये किसका, इसका क्यूब रूट जब निकालेंगे तो कितना आएगा, 64, ठीक है। और अब 64 का जब मतलब सॉरी 0.64 आएगा और 0.64 का वर्गमूल कितना होता है, 0.8, सबको पता होना चाहिए, ठीक। इस तरह से ये प्रश्न आपका सॉल्व कर दिया गया। देखिए तीसरा प्रश्न आपका है, तीसरे प्रश्न में लिखा है यहाँ पर स्क्वायर रूट यहाँ पर जो है दशमलव बाद 6 अंक है, ठीक। तो यहाँ पर जब स्क्वायर निकालेंगे दशमलव बाद 3 अंक आएगा, 0.027 आएगा। और जब इसका क्यूब निकालेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, 0.3। इसी तरह से आपको करना है, ठीक है। अब देखिए ये आपका है, यहाँ पर इसमें क्यूब रूट लगा है तो स्क्वायर के बाद दो दशमलव बाद 2 अंक लगेंगे। और ये जो है 25 का क्यूब होता है तो इसका क्यूब रूट जो हो जाएगा 25, दशमलव बाद लगा देंगे तो 25 माना जाएगा। और 0.25 का जब हम स्क्वायर रूट निकालेंगे तो हमारा आएगा 0.5, ठीक है। तो इस तरह से इस वीडियो में ये आपका मतलब कि क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में पूरा टॉप 15 क्वेश्चन पूरे चैप्टर का वर्ग वर्गमूल घन घनमूल पूरा आपको चैप्टर का क्लियर करा दूंगा, ठीक है। या फिर कोई नया चैप्टर आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। ऐसे और वीडियोज के लिए चैनल पर बने रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।